नमस्कार इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं और आपको पूरी और सही जानकारी देने वाले हैं अलजेल सीरप के बारे में आज हम जाने के कौन सी समस्या होने पर और कौन सी समस्या को ठीक करने के लिए सीरप का इस्तेमाल किया जाता है इसको लेने के बाद कौन-कौन से नुकसान हो सकता है यानि कौन से साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं और इसके क्या फायते होते हैं किस परकार से को इसका डोस के परकार से लेना है और इस सीरप में कौन सा साल्ट कंपोजिशन पाया जाता है तो बैए अलजेल औरल सस्पेंसन सीरप में कितना है दम क्या है कम सब बताएंगे हम आए वीडियो को शुरू कर लेते हैं तो भी सबसे पहले बात कर लेते हैं इस सीरप में बात कर लेते हैं कि कौन से समस्चाओं को ठीक करने के लिए इसका यूज के जाता है उससे पहले हम कुछ साफधानिया बता देते हैं सीरप को लेने से पहले आपको क्या रखनी है तो भाई इस सीरप को लेने से पहले अगर आप गरबवती है या गरबवती होने का प्लान क कर रही है यह जोना बना रही है या स्तन पान कुरा रहेotros ऐनि बच्चों को दूद्व पिला तहीं हैं तो अपने डॉक्टर को जरूर को बताएं पहले से अगर कोई आप लिए तो आपको किड़नी से जुड़ी कोई बीमारी थो भी आप पने डॉक्टर washing को बतार यानि ACIDT को ठीक करने के लिए यूज किया जाता है ALGEL Aural Suspensers को दौक्टर द्वारा सला दी गए खुराक और अबदी के अंदूसार भोजन के साथ लिया जाता है खाली पेट इसको नहीं लेना है डोस की बात करें तो आपकी कंडिशन और दवा के प्रति आपके रिस्पोंस पर नहीं करेंगी कि आपको डोस कैसे लेना है दूसरा जो असर है पेट का अलसर पेट में च्छाले हो जाते हैं आतों में च्छाले हो जाते हैं उनको ठीक करने के लिए इसका यूज किया जाता है पेट का फूलना पेट फूलने लग जाता है जादा उसको ठीक करने के लिए भी इसका यूज किया जाता है आपको बता दें अलजेल औरल सस्पेंसन आपके पेट में अतधिक HDT से राहत देता है पेट के अलसर में काम करता है पेट का अलसर खतरा घाव होते है जो पेट या गट यानि की आत की अंतरिक लाइनिंग में विक्सित होते है पेट फूलें की बात करें तो घोड़ेखो फुलें का यानी छाले को ठीक करने के लिए का यूज़ा ओर ऐसी डीटी को ठीक करने के लिए सिर्प का यूज़ के जाता है बात करें कि इसको लेने के बाद कौन-कौन से side effect देखने को मिल सकते हैं तो भई इसको लेने के बाद वैसे तो होने वाले अधिकान side effect में doctor's की सला लेने की जिरूत नहीं पड़ती है और नया मित रूप से दवा का सेवन करने से side effect अपने आप समाप्त हो जाते हैं अगर side effect बने रहते हैं या बिगड़ने लगते हैं तो वो इस परकारज हैं कि अगर आपको इस सिरुप लेने के बाद चाक जैसा स्वाद लगने लगे हर चीज में तो आप समझे हैं या आपको सूट नहीं कर रहा है डारिया यानि दस्ट हो जाए तो आप समझेंगे आपको सूट नहीं कर रहा है आपको कब्स हो जाए तो आप समझेंगे इस सिरुप आपको सूट नहीं कर रहा है और अपने उन डॉक्टर से संपर करें जिन्होंने आपको सिरुप दिया है आपको बतादें इस दवाई की जानकारी आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो जो हमने दी है तो इस वीडियो को शेयर करने ताकि और लोगों को भी अलजल सीरप के बारे में पूरी और सही जानकारी मिल सके आपको बता दें से दवाई की जानकारी देने के लिए हमने किसी कंपनिया ब्रांच से कोई प्रमोशन चार्ज या पैसा नहीं लिया है हम अपने चैनल पर सभी पिरकार की पूरी और सही हिंदी में जानकारी आपके लिए लेकर आते रहते हैं आप भी चाहते हैं सभी पिरकार की दवाईयों के पूरी और सही जानकारी हिंदी में पाना तो यह रहा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना आप से बहुत ही जल्दी मुलाकात होगी एक और नई दवाई की नई जानकारी के साथ थैंक यू सो मच